दिल्ली की चुनी हुई सरकार, आम आदमी पार्टी की सरकार, अरविंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनैतिक षड्यंत्र प्लान किया जा रहा है। हमें विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार, भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाने वाली है।
अरविंद केजरीवाल के कथित शराब घोटाले में जेल जाने के बाद सबसे बड़ी मुश्किलों में घिरी आम आदमी पार्टी ने एक बड़ा दावा किया है। आम आदमी पार्टी ने यह दावा किया है कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगने जा रहा है। केजरीवाल सरकार की मंत्री और बड़ी नेता आतिशी ने कहा है कि उन्हें विश्वसनीय सूत्रों से यह जानकारी मिली है कि आतिशी ने 5 ऐसे संकेत भी गिनाए जिन्हें वह राष्ट्रपति शासन के लक्षण के रूप में देख रही हैं। उन्होंने कहा कि दिल्ली की सरकार को गिराने के लिए यह दिखाने का प्रयास किया जा रहा है कि संवैधानिक संकट उत्पन्न हो गया है। शुक्रवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दिल्ली सरकार की ताकतवर नेता मंत्री आतिशी ने दावा किया कि केजरीवाल सरकार को गिराने और राष्ट्रपति शासन लगाने की बहुत बड़ी साजिश हो रही है। उन्होंने कहा कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार के खिलाफ एक बड़ा राजनीतिक साजिश रचा जा रहा है। हमें विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाने वाली है। इसके कई जो है संकेत मिलने लग गए हैं। दिल्ली में अफसरों की पोस्टिंग नहीं देखी जा रही है। दूसरी बात जो है, दिल्ली के अंदर कई विभाग में पद खाली हैं, लेकिन वहां पर किसी अफसर की तैनाती नहीं की जा रही है। तीसरी, एलजी साहब पिछले एक सप्ताह से गृह मंत्रालय को बिना किसी कारण बार बार चिट्ठी लिख रहे हैं, कहते हैं कि मंत्री मीटिंग में नहीं आ रहे हैं। और इसका चौथा कारण यह उन्होंने बताया कि दिल्ली सरकार में तैनात अफसरों ने आदर्श आचार संहिता का हवाला देकर बैठकों में शामिल होने बंद कर दिए हैं। आखिर जो है चीज एक 20 साल पुराने केस का बहाना बनाकर दिल्ली के मुख्यमंत्री के लिए सचिव को बर्खास्त कर दिया गया। बताते चलें कि उन्होंने कहा कि भाजपा दिल्ली में चुनाव नहीं जीत सकती है, इसलिए साजिश के तहत केजरीवाल की सरकार गिराने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने केजरीवाल सरकार की लोकप्रियता और कामकाज का हवाला देते हुए केजरीवाल को झूठे आरोपों के तहत केंद्र सरकार ने गिरफ्तार किया है। और बताते चलें कि उन्होंने आगे कहा कि क्योंकि भाजपा यह जानती है कि दिल्ली के लोग केजरीवाल को पसंद करते हैं और आम आदमी पार्टी को ही वोट देते हैं, भाजपा को पता चल गया है कि दिल्ली में चुनाव नहीं जीत सकते हैं, इसलिए चुनी हुई सरकार को गिराने की कोशिश में जुटे हुए हैं। उन्होंने कहा कि केजरीवाल सरकार के कामकाज की वजह से उनकी सरकार गिराने की साजिश चल रही है।
आतिशी ने आगे कहा कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन लगाना और गैर कानूनी होगा, गैर संवैधानिक होगा, दिल्ली की जनता के जनादेश के खिलाफ होगा। फिलहाल आतिशी के दावों को लेकर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।